हलो बातो को आज करने कितने कितने तरीफ का होता है अलग-अलग और गाइसस में हापको प्लचेंटा अलग-अलग तरीके कर देखने को मिलेगा और वो भी है कुछ बेसिस हम लोग बात करेंगे हैं उसके आधारव प्लसेंटा को हम लोग केटेगराईज करेगे तो सबसे पहला category है placenta का वो है on the basis of histology ठीक है तो histological evidences के basis पर अगर देखा जाए तो placenta जो है वो फुल में लाकर चार तरीके का होता है तो सबसे पहले हम लोग origin देखते है कि placenta किस तरीके से embryo और mother के बीच बनता है तो सबसे पहले देखिए चाहे कोई भी placenta हो हम लोग एक तरफ endometrial जो mother का जो lining है उसको बनाएंगे और दूसरे तरफ हम लोग embryo को लेकर चलेंगे और दोनों को हम लोग देखेंगे कि किस तरी बना रहे हैं यह है blood vessel ठीक है तो यह हो गया blood vessel अब यह किसका blood vessel है तो हम लोग बात करेंगे भी यहाँ यह जो आप dots देख रहे हैं इसको हम लोग थोड़ी दर के लिए मान कर चलना है कि यह connective tissue है क्या यह connective tissue और यह connective tissue जो है इसके आज़ पास आपको यह मिल गया corion वाला line जो embryo के extra embryonic membrane से बना हुआ होता है इसके जस्ट अगर नीचे बात करें तो एक लेर हम लोग ले रहे हैं यह वाला यह है इंडोमेट्रियम का लाइनिंग ठीक है जिसे हम लोग डेसी डिवा भी बोलते हैं हम लोग कई एक बार इस वर्ड को यूज भी किये हैं यहां पे नीचे में भी आपको देखने को मिलेगा कनेक्ट टिशू तो यह हो गया कनेक्ट टिशू और यहां कि यहां पर फिर फिल अब ब्लड बवि में गवार्ट तो। कियाигр कर नांअ GET की कितना स्ट्रक्चर हम लोग बनाए हैं यहां पर आप बंगे एक लो तीन चार पांच और छे यह कुल मिला कर छे स्ट्रक्चर्स है अब सारी के नाम देखते हैं यह जो ब्लैक वाला रीजन आप लोग देख रहे हैं इसको हम लोग थोड़ देर के लिए मान लेते हैं यह क्या है तो यह एंब्रियो साइड ओफ प्लसेंटा है यह हो गया एंब्र और एक मदर साइड भी प्लसेंटा होगा और दोनों के बीच एक कॉम्बिनेशन बनता है एक कनेक्शन बनता है उसके बाद मदर से निउट्रिशन जो है वो एंब्रियो में ट्रांसफर होता है तो जब यह छे पार्ट्स प्रेजेंट हो ठीक है तो सबसे पहला जो नंबर है ताइपस उसको हम लोग लिग देता है अन दर बेसिस ऑफ हिस्टो लॉजी तो हिस्टो लॉजी के बेसिस पर देखा जाए तो जो सबसे पहला यह जो प्लसेंटा है ए नंबर इसको हम लोग बोलते हैं तो यह हो गया इपिथीलियो कॉरियल है प्लसेंटा ठीक है अब यहां पर क्या है तो एंब्रियो साइट में यह हो गया ब्लड विसल यह हो गया connective tissue यह हो गया जो embryo का जो कॉरियोन वाला लेर है ठीक है तो यह कॉरियोन हो गया यह कॉरियौनिक विलाई हो गया अब यह जो रेट वाला है इसमें अगर इसकी बात की जाएं तो यह क्या है तो यह हो गया endometrium यह हो गया, endometrium, यह जो dots बराया हुआ है यहाँ पर यह हो गया, connective tissue, ठीक है, और यह है, mother का blood vessel, blood vessel, क्योंकि यहाँ पर तो अल्रेडी लिखा हुआ है, कि कौन embryo side का है, और कौन mother side का है, तो जब यह 6 components, यह जो 6 components है, सारे present होंगे, तो उस तरह के प्लसेंटा को लोग क्या ब यह chorial placenta, तो epithelio chorial placenta जो है, इसमें क्या हो गया, six layers, separate, maternal and embryonic connections, आपको यहाँ यहाँ रखना है, ठीक है, आप जो दूसरा है, दूसरा जो प्लसेंटा का टाइप है, उसको बोलते हैं, हम लोग sin decimal, ठीक है, दूसरा जो टाइप है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, sin decimal chorial placenta, अब इस प्लसेंटा में अगर बात किया जाए, तो इसका दिम लोग structure देख लिते हैं, तो इसके structure में, यह हो गया, embryo का blood vessel, यह हो गया, इस इसका, chorionic विलाई वाला portion, ठीक है, अब जस्ट इसके नीचे हम लोग क्या देखेंगे, इसके जस्ट नीचे में, आप अगर देखें, sin decimal chorial, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, कि यहाँ केवल और केवल पांच layer है, जो की maternal और embryonic, maternal और embryonic जो connection है, उसको separate कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, एक number one यह हो गया, blood vessel, number two हो गया, connective tissue, number three हो गया, chorionic part of embryo, और यहाँ पे देखिए, endometrium जो है, उसको तोड़ता हुआ, ठीक है, actually होता क्या है, यह जो chorion है, धीरे धीरे जो यह enzymatic secretions को secret करता है, जिसकारण endometrium का जो lining है, वो lining dissolve हो जाता है, और directly यह जो chorionic part है, यह blood vessels connective tissue में आकर के dip कर जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, only five layers are present, ठीक है, इस तरह का सेंडेस्मो कोरियल प्लेसेंटा में केवल और केवल क्या होगा, पाच लेयर्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, अगला जो टाइप है, प्लेसेंटा का, उसको हम लोग कह रहे है, endothelio, endothelio corial placenta, क्या कहेंगे इसको हम लोग, endothelio corial placenta, अब यह जो है, देख रहे हैं, आप लोग को समझ में आ रहा हो है, एक चीज, कि धीरे धीरे जो लेयर से हैं, वो धीरे धीरे कम होते जा रहे है, तो यहाँ पे था छे लेयर, यहाँ था पांच लेयर, अब यहाँ क्या हो जाएगा एक लेयर हो जाएगा, एक लेयर, और क्या हो जाएगा, रेडियूस हो जाएगा, ठीक है, तो रेडियूस कैसे होगा, यह हम लोग देखेंगे, फिर से वही, यह हो गया, embryo side of blood vessel, इसके आस पास का, connective tissue, और यह हो गया, यह हो गया, corionic part of embryo, इसके नीचे अगर बात किया जाए, तो केवल और केवल, आपको क्या मिलेगा, देखने को, तो मदर का blood vessel केवल, मिलेगा, यहाँ पर क्या हो गया, तो यहाँ पर सबसे पहले, एक पात और लिख देते हैं, ठीक है, क्या हो गया, तो यहाँ पर endometrial lining is dissolved due to the enzymatic secretion, enzymatic secretion of chorionic villi, तो chorionic villi, जो है, उससे कुछ enzyme निकला, वो endometrium को dissolve कर दिया, that's why there are five layers in this type of syndesmocorial placenta, यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर connective tissue भी गायब हो गया, अब केवल और केवल क्या रहे गया है, तो blood vessel रहे गया, that's right, it is called endothelio chorion placenta, केवल और केवल endothelium, mother side में केवल और केवल endothelium, यानि blood vessel बचा है, endothelium या इसी कों लोग क्या बोलते हैं, blood vessel ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, only four layers are present, केवल और केवल क्या है बाबु, तो चार लेयर प्रेजेंट है, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो गया, तो इस तरह के प्लसेंटा में हम लोग देख रहे हैं, कि बोथ, desidua, that is endometrium, साथी साथ, connective tissue, connective tissue, are degraded, दोनों खतम हो जाते हैं, ठीक है, चौथा जो टाइप है, इसका, वो है, हीमो कोरियल प्लसेंटा, हीमो कोरियल प्लसेंटा, ठीक है, हीमो कोरियल प्लसेंटा, अब यह हीमो कोरियल प्लसेंटा क्या है, तो इसमें, एंब्रियों पार्ट एंब्रियों साइड का सब कुछ होगा एज यूज्वल पहले की तरह ठीक है लेकिन इस बार क्या हो रहा है कि मदर साइड में ब्लड विसल्स नहीं होगा केवल और केवल यह जो कार्यों वाला जो पार्ट है यह डिरेक्टली डिप्ड होगा यह डिरेक्ली डिप्ड होगा ब्लड वेस्ट ब्लड में ठीक है यहां से तरीके से तो यहां पर इसको लिख देते हैं कि कॉरियोन कॉरियोनिक विलाई इस डारेक्टली डेप्ड इन ब्लड तो यहां पर एपसेंट है तो यहां पर एपसेंट है है ब्लड वेसल कि डेसी ड्यूवा कि एंड कनेक्टिव कि टिश्व कि आर एपसेंट और यह डारेक्टली ब्लड में डिप्ड होता है यहां पर इस तरह का प्लसेंटा आपको देखने को मिलेगा यूमन में तो यूमन में आपको बेसिकली याद रखना है यूमन में तो यूमन का जो प्लसेंटा है वह हीमो कोरियल टाइप प्लसेंटा होता है ऑन दा बेसिस ऑफ हिस्टोलोगे टिशू के बेसिस पर देखा जाए तो अब अगला जो चीज है वह हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे वीडियो अगर आपको अच्छा है तो आप इससे सब्सक्राइब भी किजिएगा वीडियो को शूरू से लेकर के अन तक देखिएगा हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए